Good morning students, welcome to your Hindi online class. Today we are going to do अपठित गद्यांश। अभी हमने पठित किए हैं दो, अब हम करेंगे नेक्स्ट अपठित गद्यांश। अपठित मतलब जैसे कि नाम से ही क्लियर हो रहा है, अपठित यानी कि जो आपने नहीं पढ़ा, ठीक है। तो हमें एक पैराग्राफ दिया हुआ है, जैसे कि हमने इंग्लिश में भी किया था, जो आपने नहीं पढ़ा है अनसीन पैसेज, वो हम पहले पैसेज लिखेंगे, पैराग्राफ लिखेंगे और उसके बाद उसके क्वेश्चंस का आंसर देंगे। First of all write down today's date and day, twenty six August twenty twenty one and day is Thursday. अपठित गद्यांश को पढ़कर सही विकल्प चुनो। विकल्प मतलब ऑप्शन, सही ऑप्शन पे हमने टिक करना है। Let's start. सभी बच्चे मेले से खिलौने ले रहे हैं। महमूद सिपाही लेता है, मोहसिन को भिश्ती पसंद आया, ठीक है। तो अब सभी बच्चे मिलकर खिलौने ले रहे हैं मेले से, जैसे कि आप भी लेते होगे जब भी दशहरा का या कोई भी मेला लगता है। तो ऐसे ही एक महमूद एक लड़का है, उसने क्या लिया, सिपाही। मोहसिन को भिश्ती पसंद है, नूरे को वकील से प्रेम है। ये सब दो दो पैसे के खिलौने हैं। तो अब ये तीन बच्चों के नाम गिवन है कि इन इनको क्या क्या चीज़ें पसंद हैं और ये जो जो भी इनको चीज़ें पसंद है ये कितने पैसों की है, दो दो पैसों की, ठीक है। हामिद के पास कुल तीन पैसे हैं। अब एक हामिद एक लड़का है, उसके पास तीन पैसे हैं। वह मिट्टी के कमज़ोर खिलौनों को पसंद नहीं करता, इसलिए वह लोहे की दुकान पर जाता है। वहाँ उसे ध्यान आता है दादी के पास चिमटा नहीं है, ठीक है। अब चिमटा का क्या मतलब, जैसे जिससे आप रोटियां सेकते हो, ठीक है। तो उसे ध्यान में आता है कि दादी के पास चिमटा नहीं है। ये सोचकर उसने तीन पैसे में एक चिमटा खरीद लिया, ठीक है। I hope सबको ये पैराग्राफ क्लियर है। तो फर्स्ट प्रश्न इज़, बच्चे खिलौने कहाँ से ले रहे थे, बाजार से या मेले से? अभी हमने पढ़ा है मेले से। महमूद ने कौन सा खिलौना खरीदा? महमूद ने अब कौन सा खिलौना खरीदा था, सिपाही या बंदर? हमने पढ़ा है सिपाही। नेक्स्ट, हामिद के पास कितने पैसे हैं? हामिद के पास तीन पैसे थे, ठीक है। नेक्स्ट, दादी के लिए उसने क्या खरीदा? दादी के लिए उसने चिमटा खरीदा। चिमटे को हामिद ने कितने में खरीदा? उसके पास जितने पैसे थे उतने में, तीन पैसे में, ठीक है। I hope सबको क्लियर है। You have to do this work very neatly in your copies. Okay, thank you.